व्रांचिस ओफ एम्रे लोजी पेला प्रांचिस ओफ एनाटोमी नी जाय हम आपन बहुत सिंपल जा अचुली एम्रे लोजीकल एनाटोमी ए एनाटोमी नी जाय करन्च छा बन ए नी अंदर बन पाचे बीची 5 सब टाइप पड़ा जा दाट इस वेः सिंपल, DCECT, पेली जाट रही का थी, के GHC2RSE, E नी यंदर फरिती, DCECT, दाट सिंपल, हावे आ DCECT ना अगर्ट सिंपली जो या, के D एटले डिस्क्रिप्टिव, एज एम्ब्रियो लोजी, एम्ब्रियो नू, के वरिता देवलोप्मेंट थाई चे, एने ड दिस्क्रिप्टिव ना फर्म नी अंदर एक प्रॉपर लिट्रेचर नी रिता जो, that is descriptive, then second C is comparative, बै अलग अलग species, जैमके मनुष्य ना एम्ब्रियो ने, माचली ना एम्ब्रियो के काचबा ना एम्ब्रियो ने, एक भी जा साते सर्कावी ने, एमनों formation, एमनों development के बीची techniques apply करीन, एनी उपर experiment करीन, एना formation वीश ने ग्रोथ ने development विश जानू, that is called experimental embryological anatomy, then C is chemical embryological anatomy, chemical इंदर थ्रोन फेज आउसा, that is biophysical, biochemical अने physiological, that is आ थ्रोन नी अनुरूप, आ थ्रोन जैरे आउसा, त्यारे normal embryo, आटली चार अलग अलग तबके, अपड़े समत्ता रिश हवे ए normal embryo ना development, जारे कोई malformation आवाजे, त्यारे एनी अन्दर लास्टी एड था जा, that is tetralogy, tetralogy is nothing but study of that malformation could seen in embryo, so these are the basic branch of anatomy, के एन्ने आपड़े ट्रिक मा याद राक्यो, that is G, H, C2, R, S, E, आने एनी अन्दर D, C, E, C, T करता है